नमस्कर दोस्तों कैसे हैं आप आज हम बात करने वाले हैं भारत के दर्रों के बारे ठीक है ये काफी ऐसा मुद्दा है जो लगपक हर एक जाम में एक आत्कोशन इसके आही जाते हैं और अक्सर बच्चे इसमें कोई न कोई गलती करे देते हैं इसलिए जह हम पढ़ेंगे भ दर्रे पढ़ाने पर है ना कि मैब बनाने पर ठीक है ध्यान में चाहिए तो चलिए सब्सक्राइब हम आते हैं भारत के उत्तर यानि जैमुवर कस्मेर के बादे में देखे आपको एक चीज समझ लेजिए जो ये रेखा है ये वो रेखा है जो हिस्सा हमारे कबजे पर नह आते हैं लहीं अक्सक्राइब है कि मैं करते हैं पहुंचा दर्रत में इसकी हँच्छै कि इसकी हाईट कितनी है लगबख पांच या चैस चोमंझ प्रिंड है स्वरी मीटर पांच जारशे सो चांबन मीटर ठीक है ये भारत का सबसे उचा दर्रा है याद रखिएगा भारत का सबसे उचा दर्रा ठीक है कौन है? कारा पूरम ये कुशन अकसर आता है तो इसको आप जो है वेरी इंपोर्डेंट कुशन में से इसके मैंने बताई यह आपको प्योके हैं ठीक है अगर हम यहां पर देखें तो यहां पर इसके नार्थ में यानि की जो हमारा जम्मु कस्मीर हो इसको जोड़ता हुआ एक दर्रा है बुर्जिल का दर्रा ठीक है यह किसको जोड़ता है जे एन के हमारा यानि की अगर हम बात कर यहां पर स्री नगर है और यहां पर आपका इनको जोड़ता है कर फ़सरे दल रहा एक यह आप आपका बनिहाल का दर्वा ठीक है कौन सा यही पे इसी दर्वे पे एक खास बात है और वो क्या है यही पे जवाहर सुरंग है जवाहर सुरंग किसमे है बनिहाल के इसके साथ एक खास बात हो रहा है इस सुरंग के साथ यह दुनिया की सबसे लंबी सुरंग है, कौन सुरंग, हाइवे सुरंग, ठीक है, यह दुनिया की सबसे लंबी सुरंग है, इसकी लंबाई है लगभग 9 km, 9.2 km के आज पास है, एक जैक्ट मुझे वो याद नहीं है, लेकिन लगभग 9 km के आज पास है, यह क्या है, दुनिय की सबसे लंबी हाईवे सुरंग है इसके बाद आते हैं पीर पंजाल हमारा हो गया बुर्जिल हो गया बनिहाल हो गया अब आते हैं जोजिला जोजिला दर्रा हमारे एरिये पे है ये किसको जोड़ता है ये पियो के और ये आपका जेंड के इन दोनों एरिये को जोड़ता है कौनसा जोजिला इसके बाद आईए अपने नीचे पे ठीक है? पिरोके सारे दर्ष हमारे हो गए ये आपका जो मैंने ये एरिया बनाया ये आपका हिमाईचर है और ये एरिया आपका उत्वर खंड है ठीक है? यहां पे आपके तीन दर्ष है पहला ये है आपका सिप्कीला एक मिट्र के लिए इसको आपने नोट के लिए होगा ये आपका है सिप्कीला ला का मतलब होता है दर्रा इसको आप सिप्की दर्रा भी बोल सकते हैं या सिप्कीला बोल सकते हैं ठीक है सिप्की दर्रा बोल सकते हैं या सिप्कीला बोल सकते हैं ये आपका सिप्कीला है ये जो आपका है ये रोतांग है अगर किसी के याद हो तो यहां पर एक टनल बना हुआ है उसका नाम है अटल टनल कभी कुशन अगर आए कि अटल टनल किस दर्डे पर बना है तो कौन सा है रोतान दर्डा ठीक है याद रहेगा आपको यह हो गया आपका सिट्किला यह क्या है बड़ा लाचा यह दर्डा आपका जोड़ता है मंडी और ले को किसको जोड़ता है मंडी और ले को ठीक है मैं आपको भी सारह को सुकु कर दूँगा अब हिकों सिर्फ मैप में देख लिए कि इक को को जोड़ता था है वह आपको बता दूगा एक इस च Moreover हिसके बाद देखिए यह आपका रोताँ G당 में चाहाँ इंग Πाताँ G YE SH इसमें से इक जब उता दूं कि जो माना है यह गाव है अगर देखें तो उत्रक खंड का सबसे अंतिम गावैं उत्रक खंड का अंतिम गावैं तो बोल जाता है इसका अच्छली नाम है मारा और इसी के नाम प्पढ़ा है माना दर्रा ठीक है उसके बाद आएए इसको इसका नाम है नीदिदर्रा ओके और यह इसका नाम है लिपूलेक यहीं पिसको लिख देता हूँ लिपू लिख ठीक है अब वो आते हैं उत्राखन के बाद सिख्की सिख्की में इसका नाम है आपका नातला आपने इसका नाम सुना होगा कौन्च अधर रहा है नातला और ये जेलेपला जेलेप ला या तरग्रा ठीक है ये आपका सिख्की में के हो गए दो दर है अब आते हैं हम अरवांचर में अरवांचर में जो है कर देखा जाए तो यहां पर भी चार दर रहे हैं बेसिक तीन कहते हैं लेकिन चार दर रहे हैं ठीक है फर्स्ट आप आएए यहां पर बोम डिला कौन सा है बोमडिला यह कौन सा है यांग्याप यह कौन सा है आपका पान्ग यह हैं यह यहां पर पांग्शाव यहां पर दिखो इसके बाद एक दर्रा है मड़ी पुझे इसका नाम है तुझे तो यह दर्रे हमारे पूरब के हो गए उत्तर के हो गए दच्छण में और परश्यम का अगर हम दच्छण परश्यम देखें तो यहां पर कुछ दर्रे हैं आप सब को होगा यहां पर कौन से पाड़ी है यहां पर पश्यम घाट के पाड़ी है यहां पर कौन से पाड़ी है पश्यम घाट के पाड़ी है और यहां पर जो दर्रे हैं यह आपका यह आपका महारास्ट है तो यहां पर आपका एक थाल घाट का दर्रा है और यह आपका भोर घाट ठाल गाट और भोल गाट ये आपको केरल वाल हिस्सा है ठीक है क्यों सा है केरल वाल हिस्सा है यहां पर आपको मिलेगा पाल घाट और ये आपका शेन कुट्टे इस तरह से हमने अपने सारे दर्रे कंप्रीट कर लिए अब हम इस तोड़ से जानते हैं इनकी लोकेशन के बारे में यहां भी मैंने आपको सबको बता दिया कि कौन किस किस लोकेशन पर है वैसे यहां पर भी आपको पता ही है देखिए यह आपका हिमान्चर प्रदेश है अगर आपको देखना कि कहां पर है अगर एक बार आप इसको अपर दिमार को बिठा लिया इसके बार आपको कभी नहीं बूले कौन सदर्रा कहां पर भी है कुछ न में कुछ भी आएगा कुछ न गैसे भी बनाएगा अपसर ही पूछता है कि कौन सदर्रा किस स्टेट पर है अपसे सिर्फ इतना ही पूछ जाता है लेकिन ऐसे मैं आप समझ सकते हैं कि उस स्टेट के किस किस एरिये पे वह दर्रा है इसलिए मिने आपको पूरा एक मैड बना दिया है उसकी लोकेश नहीं किसी बाहर को नहीं जूड़ता है देखे बाहर कौन को जूड़ता है एक तो आपका काराफूरा हो गया ठीक है जो लद्दाक और तिबत यानि चीन इसको जूड़ता है ठीक है एक आपका सिपकिला दर्रा हो गया एक आपका माना दर्रा हो गया यह किस को जूड़ता जो गया है। उत्राखण में मानागाऊं को और तिवतлат को ऐसे ही ये आपका ये नीद दर्रा हो गया ॔र ये लिपलेक हो गया। ठिक है इधार आन्पला हो गया। और यहां पे देखिए ये वाला आपका बोमिडिला हो गया यहां पर आपका यांगदाफ हो गया और यह आपका पांगशा हो गया अगर हम देखें बोमिडिला को बोमिडिला किसको जोड़ता है अनांचर को और तिप्पत को हैसे ही यांगदाफ भी जो है अनांचर और तिप्पत को जोड़ता है एक थास बात है य कि इसको जोड़ता है हमारा प्रदेश और म्यामार को इधर आपका म्यामार है और सेन दिफु के साथ है दिफु भी और प्रदेश और म्यामार को जोड़ता है ठीक है तो यह आपको क्लियर रहाता है इसके बाद तुजु है तुजु आपका मनीपूर और म्यामार को जोड़ को यहां पर और देखिए है यहां माली जाय है यहां पर मुंबई लोगाट को और यहां पर पूने मुंबई है इसके बाद कि पाल गारं यह को Cindy औ Estejas चमय कर सकते हैं उसको जोडता है और यह आपका सेनकुट्टे तुर्वनपुरम और मदुरय को जोडता है ठीक है तो यह चीज़े आपको डेटेल एक लिख दोंगा आप उसमें से देख लेजेगा अभी हमें बस एक चीज़ देखने हैं के लोकेशन खासकर इनकी यह तो हमक यहां पर नेल गिरी की पहाड़ी है ठीक है यहां पर नेल गिरी यहां पर चार पहाड़ी है अगर आपको याद होंगी तो यह बहुत कुछन पूंचता है यहां पर नेल गिरी है उसके पाद क्या है अन्ना मलाई है उसके बाद इलाइची है ठीक है इलाइची और उसके ब लेसी पहारियां हैं और इन पहारियों के देखे यह जो आपका पाल घाथ है यह नेलगी और अनदाम्लाई पहारी के बीच में है यह दर्रा है थिक है और जो यह दो कुछ टेकर कर क्यूं कशन आता है कहा पे तो यह आपकी इलाची के पहारी पे है कहां पे है लाची के पहारी ठीक है यहां से क्लियर अब चाहें तो इसके ले लिए इसके बाद मैं आपको कुछ दर्वों की बारे बताऊंगा जो खास है अब देखिए इसमें कुछ दर्वे हमारे ब्यापारी के लिए होता है खासकर चाइना के साथ इधर में हमार है इधर चाइना है दो ही बेसिक देश हैं जहां से हमारे दर्वे ओपन होते हैं ठीक है इसके साथ हमारे कुछ खास ब्यापार नहीं लेकि चै लेकी साथ हमारे बहुत बढ़ ब्हुत बंद ज़िए तो इसमें तीन दर्वे ऐसे हैं जो हमारे ब्यापार का मुख केंद्र हैं देखे इस पर अगर हम आते हैं बाधक तो एक दर्वा पर आपका यह नादला ये कहां पे है? सिक्किम पे है ये कौँँ जगा है? सिक्किम है नातला ये हमारा सबसे पुराना व्यापारिक केंद्र रहा है हमारा सारा व्यापार यहीं से होता था लेकिन 1962 के जब जगड़ा हुआ हमारा यूध हुआ था उस यूद्ध के बाद इसको हमने कनोज कर दिया था और इसके बाद ये 1978 में दुबारा खोला गया था ठीक है 1978 में इसको दुबारा खोला गया था लेकिन इसका जो है अगर कहें सुरुवात तो सुरुवात हमारी होईगी 26 ठीक है अब आते हैं सिपकिला एक दर्रह ये आपका है ये 1993 में से सुरुवा है सिपकिला दर्रह से हमारा भ्यापर कब सुरुवा 1993 से सुरुवा है इसको most important है अगर कहीं पूंस्ता gateway of India चाइना के लिए तो ये तीन है एक ये एक ये और एक ये ये है हमारा लेपुलेग जो उत्राखंड में है ये सुरुवा था 1992 से यनि कि अगर हम कहें स्वीज देखें तो सबस्पहले हमने कहां सुरुव किया था लेपुलेग उत्राखंड इसके बाद सिपकिला 1993 और ये जो ना थुला हमारा 2003 में तो हमने वो किया था उसके बाद 2006 से इसको हमने दुबारा सुरु किया था ठीक है तो ये हुआ आपके सारे दर्रे देश के इसमें कोई कोशन होगा तो आप कमेट करिएगा मैं आपको वहाँ पर आंसर गड़ने कोशिस करूँगा ठीक है पूरा हो चुगा है फिर किसी नए वीडियो सब मिलते हैं आपको नेक्स्ट सब तक लिए नमस्कार